अस्सलाम वालेकुम, good evening and welcome to program Bila Takuluf. Viewers, हमेशा से जब मैं फीडबैक की बात करती थी तो मेरे पास फेसबुक पर जो फ्रेंड्स ऑनलाइन होते हैं या मैसेज पर होते हैं या एमएसएन पर होते हैं या लिंक्डइन वेबसाइट्स पर होती हैं, वो हमेशा एक रिक्वेस्ट करते थे कि आप अपने प्रोग्राम में पॉलिटिशियंस हैं, एजुकेशनिस्ट हैं, डॉक्टर्स हैं, साइंटिस्ट हैं, सबको प्रमोट कर रही हैं, लेकिन कभी भी आप यूथ को प्रमोट क्यों नहीं कर रहे हैं, क्या वजह है? अच्छा, वो रिक्वेस्ट अब आहिस्ता आहिस्ता कंप्लेन की सूरत में इख्तियार कर गया और बाकायदा कंप्लेन की गई और बड़े हार्श वर्ड्स में की जाती थी कि why don't you promote and give project to your youth, क्योंकि उनको एक प्लेटफॉर्म चाहिए होता है। तो उनकी इस शिकायत को सामने रख के, मद्देनज़र रख कर आज का प्रोग्राम हम कर रहे हैं दो ऐसे ज़बरदस्त नौजवानों पर जिन्होंने, अगर हम आईटी की दुनिया देखें या टेक्नोलॉजी की दुनिया देखें तो आज कंप्यूटर, कहा जाता था कि एक कंप्यूटर एक बॉक्स होता था, एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस होता था जो आपके रूम में होता था, लेकिन माशाल्लाह अब टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस हो गई है कि वही नेट, वही एक कंप्यूटर आपके हाथ में होता है, आपके सेल फोन के ज़रिए होता है। And you you people keep on clicking and exploring the whole world in your hand. मसला ये है कि अब हमें एक यूज़ तो करना आ गया, लेकिन इसका मिस यूज मिस यूजेज जो हो रहा है वो क्या है? viruses की बात होती है, hacking की बात होती है, लेकिन हमें इतनी डिटेल या इतनी नो how नहीं होती कि हमें खुद नहीं पता होता कि कब हम उसका शिकार हो जाते हैं। ये तमाम बातें आज हमारे साथ होंगी और वादा था कि अपने उन तमाम लोगों से जो मुझे रिक्वेस्ट करते थे या कंप्लेंट्स करते थे, उन, उनसे मैंने कहा था कि हम बहुत जल्द ऐसे दो ज़बरदस्त नौजवानों को आपके सामने लेकर आएंगे जिनकी खुशनसीबी है, या मैं ये कहूँगी कि उनकी मेहनत थी कि उन दोनों के नाम के आगे द वेरी फर्स्ट पाकिस्तानी लगा है। और मेरी ये दो मेहमान the very first Pakistani antivirus developers and computer programmer हैं, नाम है उनके hafiz usman और उनके साथ जो उनके को पार्टनर हैं syed imran ali हैं। अभी जब ये इस स्टूडियो में आए और इनसे जब मेरी मुलाकात हुई तो माशाल्लाह इनके पास वो नॉलेज है और माशाल्लाह इनके पास वो एक्सपोजर है दुनिया का जिसका जानना मेरे और आपके लिए बहुत ज़रूरी है। लेकिन क्या करें, मजबूरी है कि हमारे दरमियान आ गया है एक शॉर्ट ब्रेक और हम आपसे मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। जी जनाब, हम आगे हैं वापस। प्रोग्राम है bila takaluf और आज का प्रोग्राम है दो ज़बरदस्त नौजवानों के नाम। hafiz usman हमारे साथ मौजूद हैं, सैयद अली इमरान हमारे साथ मौजूद है। क्रेडिट इनका यह है कि the ever first Pakistani antivirus developers and computer programmer हैं। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम।
जी, antivirus जब हम इंसानों के वायरस की बात करते हैं तो हमारे पास एंटीबायोटिक्स होती हैं। आजकल है टेक्नोलॉजी का दौर और कंप्यूटर जहाँ है तो वहाँ एंटीवायरस है, लेकिन ये क्या हुआ कि इतनी देर के बाद दो ऐसे नौजवान सामने आए और जब दुनिया टेक्नोलॉजी में इतनी आगे बढ़ गई।
अ, सबसे पहले तो मैं आपका और पूरे पाकिस्तान के लोगों का थैंक यू कहना चाहूँगा जिन्होंने हमारी एफर्ट्स को अप्रिशिएट किया और हमें इतना मोरली सपोर्ट किया। अ, देखें कहीं ना कहीं तो हमें स्टार्ट लेना होता है किसी भी चीज़ के हवाले से, तो हमने यही सोच के स्टार्ट किया था कि हम स्टार्ट लेंगे और जब तक आप कोई प्रोडक्ट लेकर नहीं आएंगे ना पाकिस्तान में तो कोई इस तरफ आएगा नहीं, क्योंकि अब तक पाकिस्तान के अंदर प्रोडक्ट्स वगैरह नहीं बनी है।
हम्म। सही। नहीं बनी,
मतलब प्रोडक्ट्स पाकिस्तान के नेम से रजिस्टर्ड नहीं होती, वो बाहर के नेम से रजिस्टर्ड होती हैं और हम उनको इंपोर्ट कर रहे होते हैं। और एक्सपोर्ट करने से होता यह है कि आप पाकिस्तान के अंदर ज़र मुबादला लेकर आ सकते हैं, जब आप इंपोर्ट करेंगे तो ऑब्वियसली पाकिस्तान का पैसा बाहर जाता है।
बाहर जा रहा है, टैलेंट भी बाहर जा रहा है।
जी, टैलेंट भी बाहर जाता है। तो ये इसलिए ज़रूरी है कि आप पाकिस्तान के लिए करें और उसके लिए ज़रूरी है कि आप ऐसे यूनिक चीज़ें लेकर आएँ, इनोवेशन अपने काम के अंदर लेकर आएँ, जिससे मुल्क का भी नाम रोशन हो और आपका भी।
हम्म हम्म सही। अच्छा उस्मान और अली, मेरे आपसे सवाल यह है कि अगर मैं करूँ, मैं एक नॉर्मल कंप्यूटर यूज़र हूँ, मुझे इतना नहीं पता। हाँ मुझे ये पता है कि अरे मेरी आईडी हैक हो गई, अरे something somewhere is going wrong ना विद कंप्यूटर या विद सेलफोन या जो भी है। तो ये क्या वजह है कि हम चीज़ तो इस्तेमाल कर रहे होते हैं लेकिन डिटेल में हमें नहीं पता। तो ये दो जीनियस जो आज हमारे साथ मौजूद हैं, मैं चाहती हूँ आप हमारे व्यूअर्स के हर उस छोटी से छोटी और बड़ी से बड़े क्राइम की आज हमें नो हाउ दें कि जो हम नहीं जानते।
देखें, सब सबसे पहले तो मैं ये बताता हूँ कि जो वायरस कंप्यूटर में कुछ ऐसे होते हैं कि जो इंस्टेंट सामने आ जाते हैं, यानी कि आपकी विंडोज़ हैंग होने लगेगी, सही है, तो वो आप क्या करना, सिर्फ उसमें आपने सिर्फ विंडो फॉर्मेट करनी है और दोबारा अपनी विंडो। लेकिन कुछ ऐसे सीरियस और इतने ख़तरनाक होते हैं कि सालों तक कंप्यूटर के अंदर मौजूद रहते हैं और नहीं पता होता, वो spywares कहलाते हैं।
और क्या कहलाते हैं?
और spywares.
Spywares पर बात करते हैं, लेकिन सॉरी मैं आपको इंटरप्ट कर रही हूँ क्योंकि व्यूअर्स वक्त हुआ है एक ब्रेक का और आपसे मिलते हैं इस ब्रेक के बाद।
जी बिल्कुल।
जी जनाब, हम आगे हैं वापस और हमारे साथ मौजूद हैं दो ज़बरदस्त नौजवान, बल्कि ये तो दो हैं लेकिन माशाअल्लाह यूथ में हमारा इतना पोटेंशियल है, सिर्फ उन्हें एक्सप्लोर करने की या उन्हें बैक करने की देर है। तो ये पाकिस्तान टेक्नोलॉजी वर्ल्ड में भी कहाँ से कहाँ पहुँच जाए, क्योंकि जब उस्मान से बात हुई, जब अली से बात हुई, इन्होंने ये कहा कि हमारे यहाँ जो टेक्नोलॉजी जो हम खुद डेवलप कर रहे हैं, हम बाहर के ममालिक को वो दे देते हैं और वो अपना नाम रजिस्टर करके उसको मैन्युफैक्चर कर रहे हैं। होना ये चाहिए कि हम अपने मुल्क की अपने प्रोडक्ट को मेड इन पाकिस्तान के नाम से बाहर ममालिक को इंट्रोड्यूस करें।
जी बिल्कुल ठीक है आपने, क्योंकि अगर आप अपने नेम से डेवलप करते हैं एक चीज़ को तो आप उसको एक्सपोर्ट उसको एक्सपोर्ट कर रहे होंगे, ठीक है, आपके मुल्क में पैसा आता है और आपको भी फ़ायदा होगा, मुल्क को भी फ़ायदा होगा।
सही? बट अनफॉर्चुनेटली ये हो नहीं रहा। हम्म हम्म हम्म। क्योंकि उस्मान और अली आप इस बात से एग्री करेंगे कि आजकल जो पूरी दुनिया जिस वॉर का शिकार है वो है टेक्नोलॉजी वॉर। अच्छा, ब्रेक में जाने से पहले आप मुझे वायरस का और वो hacking का सारा बता रहे थे, मैं चाहूँगी कि हमारे व्यूअर्स के साथ शेयर करें।
देखें सब बिल्कुल बिल्कुल मैं ये ये कहना चाह रहा था कि देखें सबसे इम्पोर्टेंट है कि जो रिसर्च वर्क होता है उसमें सबसे ज़्यादा ज़रा मुबादला लगता है किसी भी मुल्क का। तो एक मुल्क चाहता है कि दूसरे मुल्क की तमाम रिसर्च को उठा लिया जाए। वो क्या करते हैं कि वो अपने देखें थ्री डी गेम्स जो बनते हैं इस वक्त मार्केट में कितने महंगे होते हैं।
हम्म
अगर एक प्राइवेट कंपनी कोई एनिमेशन बनाती है तो वो एक लाख से दस लाख का खर्चा आता है सिर्फ एनिमेशन होती है, लेकिन गेम में तो हैवी ग्राफिक्स होती है, सो चलाने वाले इतने हैवी ग्राफिक्स कार्ड होते हैं।
हम्म।
वो क्या करती है उस मुल्क में वो गेम फ्लोट करती है, उसमें एक हमेशा क्रैक होता है, तो जब तक वो आप क्रैक नहीं चलाएंगे तो वो गेम नहीं चलेगा। जब जब
और अगर मैं गलत नहीं हूँ तो एनिमेशन मूवी में भी पाकिस्तान को अवार्ड मिला है वर्ल्ड में।
जी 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 जब आप उसको
अब आप ये आप एक चीज़ ये देखें ना कि हम ये कहते हैं कि हम हैक हो जाते हैं, आईडीज़ हैक हो जाती हैं, चीज़ें हो जाती हैं।
हाँ। हम्म हम्म हम्म। अच्छा, मैं अगर अपनी बात करूँ एक नॉर्मल यूजर की तो मुझे पता है कि फेसबुक में मेरी आईडी हैक हो गई।
जी
अच्छा, और वो फुटेजेस आ रहे हैं जो मैं ड्यूरिंग ब्रेक आप मुझे ये बताएं हैकर्स को मिलता क्या है अजियत देने के अलावा, ये मसला क्या है?
मैं ये समझता हूँ कि देखिए पहले तो मैं ये पहले तो मैं ये कहूँगा कि जिसकी आईडी हैक होती है उसको शौक होता है अपनी आईडी हैक कराने का। ये इसलिए कह रहा हूँ, मैं एंड यूजर्स की बात कर रहा हूँ इस वक्त, मैं ग्लोबल उस तरह की बात नहीं कर रहा हूँ कि हम मिस्टेक्स ग्लोबल भी बताऊंगा, लेकिन मैं इस वक्त जो अभी बात बताने वाला हूँ वो रीज़न ये होता है कि आप hacking से बचने के लिए एंटीवायरस सिक्योरिटीज़ अपने सिस्टम में इंस्टॉल करते हैं, ठीक है, और फिर उसके बाद आप उसको क्रैक करते हैं और फिर फख्र करते हैं कि हमारा एंटीवायरस जो है वो एक्टिवेटेड हो गया एक साल के लिए, दो साल के लिए।
अच्छा, नहीं ग्लोबल पर भी बताइएगा। हम्म हम्म
तो पहली तो आप बात अपने आप से ये पूछें कि जिसको आप सिक्योरिटी के लिए हायर कर रहे हैं उसी की सिक्योरिटी को आपने ब्रेक कर दिया है, तो वो आपको क्या सिक्योरिटी देगी?
हम्म। तो ये चीज हमें नहीं पता ना, इसलिए हम लोग कर रहे हैं।
ये नहीं पता, ये सारी रिसर्च
तो ये ये देखिए ना, क्रैक करना is not a big deal, ठीक है, आपने क्रैक कर लिया किसी भी चीज़ को, लेकिन क्रैक करने के बाद उसके आफ्टर इफेक्ट्स के लिए मसला ये होता है कि आ, उसमें क्रैक इसलिए हो रही है चीज़ कि उसमें लूप होल्स मौजूद हैं, यानी कि उसके अंदर ऐसे फ्लॉज मौजूद हैं कि वो चीज़ हैक हुई है।
राइट। हम्म हम्म हम्म
आपका यानी कि एंटीवायरस अगर एक्टिवेटेड हो गया एक क्रैक से, इसका मतलब ये कि उसके अंदर फ्लॉ मौजूद है।
हम्म। लेकिन जैसे क्लासरूम होते हैं उसमें कुछ शरीर बच्चे होते हैं, तो मेरी नज़र में ये कंप्यूटर के जो viruses होते हैं ये कुछ शरीर लोग हैं जो हैक, तो ये हैकर्स को मिलता क्या है, मुझे ये बताएं।
पर्सनल इंफॉर्मेशन चोरी करते हैं। अभी आप ये कह रही थी कि हमारी रिसर्च वगैरह चोरी हो जाती है, इमरान भाई ने भी बात की है, लेकिन इसका सबसे बड़ा फ़ायदा जो है वो हैकर्स को इसलिए होता है कि आप सोशल मीडिया की बहुत बात होती है, मैं सोशल मीडिया के हवाले से बताता हूँ।
हम्म हम्म हम्म
सोशल मीडिया में पाकिस्तान के लोगों का तो दिमाग बहुत बहुत आगे, ठीक है, हर चीज़ के हवाले से पाकिस्तान के लोगों की रिसर्च बहुत स्ट्रांग है, पाकिस्तान के पास इंजीनियर्स मौजूद हैं, डेवलपर्स मौजूद हैं, लेकिन इन सब की पाकिस्तान को देखें मिल रहा है इसलिए नहीं है क्योंकि हमारे लोग बिजी हैं आउटसोर्स करने में।
हम्म हम्म। लेकिन पाकिस्तान को क्या मिल रहा है?
अगर हमारे लोग प्रोडक्ट्स बनाना शुरू कर दें तो पाकिस्तान को इसका बहुत फ़ायदा होगा।
हम्म
और ये जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन की मैं बात कर रहा हूँ ना कि पर्सनल इन्फॉर्मेशन चोरी कर लेते हैं, उसका क्या फ़ायदा है हैकर्स को?
हम्म हम्म
सबसे बड़ा फ़ायदा इन हैकर्स को ये होता है कि आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन में आपका नेम, ठीक है, आपका ईमेल एड्रेस और आपका पासवर्ड आ सकता है, जो कि एक कुकीज़ जो आपके सिस्टम के अंदर मौजूद होती हैं वो उनको रिट्रीव कर सकते हैं।
हम्म।
बाज़ औक़ात सेशन इतने कमज़ोर होते हैं कि सेशन से भी आपके पासवर्ड्स पुल किए जा सकते हैं।
अच्छा।
इसके अलावा आपका जो ये इसमें जो फेसबुक और सोशल मीडिया के हवाले से अगर हम बात करें तो आपके लाइक्स एंड डिसलाइक्स ये भी रिट्रीव हो जाते हैं।
हम्म।
जब ये रिट्रीव हो गए तो आपको ये पता चल गया कि पूरे मुल्क के जो लोग हैं वो चाहते क्या हैं, यानी कि पूरे मुल्क के लाइक्स क्या हैं, यानी कि आप और मैं किन चीज़ों को पसंद कर रहे हैं।
या आप मुझे बाहर दुनिया क्या बता रहे हैं कि बोलो इस मुल्क की लाइक्स एंड डिसलाइक्स और इंफॉर्मेशन अगर चाहिए मासेस के लेवल पे, वो अच्छा।
जी एग्जैक्टली, जब एग्जैक्टली, जब आपने लाखों करोड़ों लोग जो आपके साइन अप हुए हैं सोशल मीडिया पे, अगर आपने उनकी इंफॉर्मेशन ये ले ली कि इनकी ये लाइक्स क्या हैं, ये किन चीज़ों के लाइक करते हैं और उनकी प्रोडक्ट्स फिर बाहर से बनती हैं और वो पाकिस्तान में फेंक दी जाती हैं, आप उनको परचेज कर लेते हैं।
हाँ। हम्म।
तो आप मुझे बताएं कि पाकिस्तान का तो कई कई गुना ज़्यादा इसमें लॉस होता है।
आई सी।
बल्कि इसमें यह भी है कि अगर कुछ सेलिब्रिटीज़ हैं, मिसाल के तौर पे कोई आपके कराची के कोई सैयद मुस्तफ़ा कमाल साहब हैं, वो भी उसको साइन अप हैं और उनका कोई आईडी पासवर्ड या कोई मोबाइल नंबर भी हैक कर लेता है, वहाँ से सोशल मीडिया से कोई हैक कर लेता है और वो कहे कि जी मैं इसको सेल करना चाहता हूँ, तो ऑब्वियसली वो हजार हज़ारों लोग उस चीज़ को परचेज कर लेंगे, तो आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन सेल भी की जाती है।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। तो अब ये पर्सनल इंफॉर्मेशन को किस तरह हम लोग इस चीज़ से बच सकते हैं एक नॉर्मल यूज़र?
प्रोडक्ट देखें, एक नॉर्मल यूज़र को बचने का सबसे आसान तरीका ये है कि हर चीज़ के पीछे ना भागें।
हम्म।
कोई भी चीज़ आती है क्लिक करना लाजमी है।
हम्म।
सोशल मीडिया के ऊपर सबसे बड़ी प्रॉब्लम लोगों की ये है, जो चीज़ शेयर हो गई उसको देखेंगे, कुछ भी ये नहीं देखेंगे कि ये चीज़ ऑथेंटिक है या नहीं है।
चलो ये तो आपने सोशल मीडिया की बात कर दी, एक नॉर्मल यूज में बताइए, ये जो बड़े बड़े लेवल पे जो हैक हो रहे हैं, जैसे पेंटागन स्कैम आया, उसके बाद सीआईए स्कैम आया, तो क्या ये पॉसिबल है कि किसी भी मुल्क के कोई भी इंटेलिजेंस के या वो उस इंफॉर्मेशन को भी हैक किया जाता है? और ये तो फिर एक माफिया हुआ, एक ग्लोबल नेटवर्क हुआ, क्या आप किसी कंट्री के सीक्रेट्स को उसको भी आप हैक कर सकते हो? और ये पॉसिबल है या फिर ये अफवाहें होती हैं कि
देखें, इसी की इसी पॉसिबल नहीं, पॉसिबल है
बिल्कुल देखिए ये पॉसिबल है।
ये पॉसिबल है?
इसमें ये होता है,
लेकिन मैं जब अली की तरफ आती हूँ तो ब्रेक आ जाती है। <laughs> व्यूअर्स, वक्त हुआ ब्रेक का, लेकिन ब्रेक के आने के बाद अली इस सवाल का जरूर जवाब देंगे। आपसे मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। जी जनाब, हम आ गए हैं वापस और आज हम बात कर रहे हैं कंप्यूटर को लेकर, टेक्नोलॉजी को लेकर, viruses को लेकर, hacking को लेकर। और मेरे दोनों मेहमानों ने सोशल मीडिया की बात की तो ये बड़ा आसान लगता है कि हमने आईडीज़ हैक कर लिए, बड़े खुश होते हैं किसी को अजियत देने में, तंग करने में, लेकिन ग्लोबल पॉइंट ऑफ व्यू से इतने बड़े बड़े स्कैम्स हो रहे हैं, जैसे इमरान से मैंने पूछा था, इमरान अली से मैंने पूछा था ब्रेक में जाने से पहले कि ये जो पेंटागन स्कैम है या सी आई स्कैम है, ये एग्जांपल्स हैं कि इतने सेंसिटिव इंफॉर्मेशंस भी हैक हो रही हैं, तो वो जो हैकर्स होगा वो तो बाकायदा एक नेटवर्क होगा ग्लोबल पॉइंट ऑफ व्यू से, एक माफिया होगा, तो उन्हें अमेरिका नहीं पकड़ पा रहा।
बिल्कुल।
इसमें देखें जो एंटीवायरस उनके सिस्टम में इंस्टॉल होते हैं, देखें एंटीवायरस उनको भी इंस्टॉल करना है, उनको अपनी कोई स्पेशल सिक्योरिटी नहीं बनानी, उसमें लूप होल्स मौजूद होते हैं। आप एक बात नोट करें कि कोई भी एंटीवायरस एक अपडेट होने की सलाहियत रखता है, इसका मतलब यह है कि वो किसी सर्वर को एक्सेस कर रहा है, उसी एक्सेस को फ़ायदा उठाकर जो हैकर्स होते हैं वो उनकी जो रूट्स होती हैं, उनकी जो पोर्ट्स होती हैं उसमें अटैक करते हैं, एक अटैक करते हैं Antivirus रोकता है, दूसरा अटैक करते हैं रोकता है, इस तरह मल्टीपल अटैक कर
हम्म। हम्म हम्म। तो इट मींस कि अब तक ऐसा कोई Antivirus नहीं है जो रिलायबल हो।
नहीं, यही तो मसला है सारा।
देखें, आपको सिंपल सी बात है, 2011 की रिपोर्ट है, ठीक है, ये तमाम साइबर सिक्योरिटीज़ की रिपोर्ट है, ये मतलब ये बात मैं नहीं कह रहा हूँ।
हम्म। अच्छा। हम्म।
2011 की रिपोर्ट ये कहती है कि यूरोप की 27 कंट्रीज़ के हर तीसरे कंप्यूटर के अंदर वायरस था।
अच्छा।
तो जब जो ये यूरोपियन जो ये यूरोपियन Antivirus कंपनीज हैं, ठीक है, क्योंकि बाहर जिनको हम ब्रांडेड Antivirus कंपनीज कहते हैं, जो जिसके अंदर बहुत बड़े बड़े नाम है, जिन्होंने 25 सालों से ये चीज़ें बनाई हैं, तो ये जो बैक जो बैक डोर का जो एक सिस्टम होता है ना, ठीक है, बैक डोर के सिस्टम के अंदर क्या प्रॉब्लम होती है कि वो बग फिक्स करने के लिए सिस्टम रखा जाता है ताकि उसको जो डेवलपमेंट कंपनी होती है वो एंड यूजर्स को नहीं देती और वो आपके सिस्टम तक एक्सेस कर सकती है बग फिक्स करने के लिए।
तो यहाँ हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
वही लूप होल्स जो होते हैं वो एक्सप्लॉइट करते हैं क्रिमिनल्स, जो साइबर क्रिमिनल्स होते हैं वो इसको एक्सप्लॉइट करके आपके
हम्म। अच्छा, ये साइबर क्रिमिनल्स क्या होते हैं? माफिया होता है, नेटवर्क होता है, या एक मुल्क जब दूसरे मुल्क के पीछे पड़ा हुआ होता है?
ये एक ग्रुप है, बेसिकली ये ग्रुप है। आप ये देखें, अभी आप एफबीआई की बात करें थी तो एफबीआई का भी अभी कुछ दिन पहले ही उनकी वेबसाइट डाउन हुई है, ठीक है, उसके उसको एनोनिमस हैकर्स का जो अभी रिसेंट ग्रुप चल रहा है, ठीक है, उन्होंने इसको डाउन किया और उन्होंने बोलकर डाउन किया है।
हम्म हम्म।
अभी सीआईए की वेबसाइट डाउन हुई है। तो इसी तरह से ये मल्टीपल जो ग्लोबल वॉर है अब स्टार्ट हो चुकी है एक्ट एक्ट के बाद से जी, तो ये इसमें मुख्तलिफ फ़ायदे हैं लोगों के जो इन चीज़ों को कर रहे हैं।
हम्म हम्म। मैंने कहा टेक्नोलॉजी वॉर है। हाँ। और इसमें अगर मैं कंट्रीज का नाम अगर आप बताना चाहें, क्योंकि इसमें मेरे ख्याल में
मैं जो समझता हूँ ना सबसे ज़्यादा देखें, अगर आप ये देखें कि 10 सालों के अंदर जो viruses आए उसका इफेक्ट क्या हुआ।
हम्म।
मैं ये बात करूँगा, रिसर्च वर्क की बात मैं कर रहा था पहले कि रिसर्च वर्क से नुकसान क्या होता है।
हम्म।
इसका जो नुकसान होता है वो बहुत आगे चल के पता लगता है।
हम्म।
आप ये देखें कि इस वक्त चाइना के अंदर जो इस वक्त प्रोडक्ट डेवलप हो रही है पूरी दुनिया में, अमेरिका भी परेशान है चाइना के हैकर से।
वो तो इकोनॉमी उन्होंने पूरी कोलैप्स कर दी अमेरिका की।
चाइना तो वो अपने जो प्रोग्राम्स हैं, अपने spywares उस कंट्री में छोड़ते हैं, उनकी रिसर्च को उठाते हैं कि इनकी डिमांड क्या है, वो क्या बना रहे हैं। अगर एक फार्मास्यूटिकल कंपनी कोई मेडिसिन पे रिसर्च कर रही है, वो रिसर्च उनके पास पहुंच जाती है, उनके पास लाइट उनके पास मौजूद है, बिजली मौजूद है, उनके पानी मौजूद है, वो जल्दी वो चीज़ डेवलप करके उस मुल्क में फेंक देते हैं।
हम्म हम्म।
हम लोग बैठे रह जाते हैं कि भाई ये चीज़ तो आप आगे, और यहाँ के लोग भी लाइक नहीं करते।
हम्म हम्म। मतलब कंपटीशन का दौर है और कॉम्पिटिटिव
ये नहीं, आप देखें ना, आपका मुल्क आपका मुल्क ये बर्दाश्त कर ही नहीं सकता कि आप इंपोर्ट करें, ठीक है।
हाँ।
हम हम तो वो मुल्क हैं जो हम एक्सपोर्ट कर सकते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम लोग साल पहले जब हमने first Pakistani antivirus बनाया था तो हमने एक बात कही थी कि हम पाकिस्तान में रहकर पाकिस्तान के लोगों के लिए काम करना चाहते हैं। तो वो सिर्फ बात नहीं थी, हमारे पास भी उतनी ऑफर्स हैं जितनी ऑफर्स एक किसी एक M C P, M C S D या एम जितने भी सर्टिफिकेशन जिन्होंने हासिल की हुई हैं उनके पास होती हैं, उससे ज़्यादा कई गुना ज़्यादा हमारे पास है, क्योंकि हमारे पास एक प्रोडक्ट है, ठीक है।
हम्म। ठीक है।
तो हमने इन अपॉर्चुनिटीज़ को नहीं अवेल किया। हमने वो जब हमें मुल्क जब हमें
लेकिन आप दोनों मुझे पता है सिंगापुर तो गए थे,
सिंगापुर में
सिंगापुर में भी
इसके
45 डेज
हमने
अलावा भी दीगर ममालिक में आप गए।
देखिए
सिंगापुर की गवर्नमेंट हमें वहाँ का वीज़ा देने के लिए तैयार है कि आप हमारी कंट्री में रहें, परमानेंट वीज़ा जो होता है वो हम ठुकरा कर आ गए। कंपनी में टॉप थ्री टॉप थ्री मीडिया के लिए काम किया था हमने, मार्क था वो अभी भी फ़ोन करता है हमें वो।
एसएमएस गेटवे हमने डेवलप हमने एसएमएस गेटवे वहाँ डेवलप किया है और थ्री एम के लिए हमने वहाँ पे काम किया है। वर्ल्ड्स लीडिंग कंपनी है, हर कोई जानता है इसके बारे में।
हम्म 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 हम्म।
लेकिन मैं उन चीज़ों को भी छोड़ के मैं सिंपल यही बात कहना चाहता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर बड़ा पोटेंशियल मौजूद है, लेकिन जिस यूथ में सब कुछ मौजूद है, लेकिन एक मसला है, जब पाकिस्तान का मेन स्ट्रीम मीडिया और पाकिस्तान के लोग जब लोगों की सपोर्ट कर देते हैं ना कि आप आप जब सपोर्ट कर देते हैं इसके बाद वो अपने स्किल्स को बेच देते हैं।
यूथ में तो है। हम्म। देखिए लोग करती है, लोग करते हैं।
स्किल्स को बेचना ये होता है कि जब आप सब कुछ सीख जाते हैं तो अपने मुल्क के लिए कुछ बनाए ना, अपने मुल्क के लिए कुछ बना के फिर यहाँ बेचें इस चीज़ को।
आप लोग अपने मुल्क के लिए क्या बनाने वाले हैं?
आप अब हम लोग इंशाल्लाह डेटा सिक्योरिटी पे हमने एक साल से हम रिसर्च कर रहे हैं, क्योंकि तमाम एंटीवायरस कंपनीज सिक्योरिटी देने में फेल हैं, ठीक है, क्योंकि जब तमाम जितनी दुनिया पूरे वर्ल्ड की पूरे वर्ल्ड की अब अब आप ये देख लें इंटर, इंटरप्राइज जितनी भी हैं अब वो इंक्रिप्शन के पीछे भाग रहे हैं, ठीक है, वो अपनी डेटा सिक्योरिटी के पीछे भाग रहे हैं क्योंकि उनके डेटा उनका जो डेटा है वो सिक्योर है ही नहीं।
तमाम मीन्स के दुनिया ममालिक पूरी अच्छा। हाँ। हम्म हम्म
और पाकिस्तान के अंदर वो सब तमाम चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता आएंगी ना, क्योंकि हम टेक्नोलॉजी में थोड़ा सा पीछे चल रहे हैं, क्योंकि मैं आपसे यही कह रहा हूँ कि हम लोग आउटसोर्स बहुत करते हैं, हम सारे सारे काम करते हैं, लेकिन जस्ट फॉर अ पैसा, यानी कि हम पैसे के लिए कर रहे हैं, क्योंकि हम प्रोडक्ट्स दूसरों को बना बना के दे रहे हैं,
हम्म सेक ऑफ मनी। हाँ हाँ। देखिए बंदा उसी वक्त करेगा ना जब उसको अपने घर में वो क्रेडिबिलिटी या वो
तो कौन लाएगा ये चीज़ें? देखिए ये चीज़ें हमने लानी है ना, ये चीज़ें हमने लानी है।
ये सिस्टम लाएगा।
हमें पता है कि जब हमने एंटीवायरस बनाया था तो आप ये बताएं कि हाँ, मुझे बाहर से बहुत सी कंपनीज ने ये कहा कि यार आप अपनी वेबसाइट से सिर्फ ये हटा दें फर्स्ट पाकिस्तानी, यानी कि पाकिस्तान का आप नेम हटा दें तो हम पूरी कंपनी के लिए इसको परचेस करने के लिए तैयार हैं, ठीक है।
ओ
हम सीईओ, हमारे सीईओ तब तक नहीं मानेंगे, वो मेड इन पाकिस्तान लेना ही नहीं चाहते आपकी प्रोडक्ट में जितना भी पोटेंशियल हो।
कितनी अनफॉर्चुनेट है।
अनफॉर्चुनेट बात है। और ये आप हैरान होंगी कि ये मिडिल ईस्ट की कंपनीज भी कहती हैं जो कि खुद इस्लामिक मुल्क हैं, बिलीव ही नहीं है ना, क्योंकि हमारे पास सिर्फ आउटसोर्स करने के इंजन बनाए हुए हैं, ठीक है, आउटसोर्स दो मिनट में करके देते हैं।
हम्म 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 अच्छा, मुझे ये बात आप दोनों की बड़ी अच्छी लगी कि कहते हैं ना कि जज्बा हमारा, मतलब
आप बड़ी से बड़ी प्रोडक्ट बोलें यहाँ बना के दे देंगे, डेवलपर्स की तो कमी नहीं है।
जज्बा होता है सब में, स्टूडेंट लेवल के ऊपर होता है।
जज्बा होना चाहिए। अच्छा, वक्त हो गया है ख़त्म, लेकिन इंशाअल्लाह आपको दोबारा इस प्रोग्राम में दावत देंगे क्योंकि ये वो बातें हैं जो हमें और मेरे मास्टर्स को या व्यूअर्स को मालूम होना बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल।
आप दोनों क्या मैसेज देना चाहेंगे इस वक्त इस लेवल पर, जब आप खुद कहते हैं कि हमारे पास टैलेंट भी है, यूथ भी है, पोटेंशियल है, सब कुछ है, सिर्फ यूजेज नहीं हो रहा?
मैं सिंपल, मेरा एक छोटा सा मैसेज है, पाकिस्तान के अंदर पोटेंशियल मौजूद है, ठीक है, आपके पास जब स्किल्स मौजूद हैं अपनी स्किल्स को यूटिलाइज करें, जॉब भी करें।
हम्म
देखिए पैसा मुझे भी चाहिए, ठीक है, क्योंकि हमें भी अपने घर के लिए सर्वाइव करना है, तमाम चीज़ें करनी है।
हम्म सही बात है।
तो जब आप कोई सॉफ्टवेयर या कोई प्रोडक्ट बनाते हैं ना, तो इसके बाद वो पाकिस्तान में भी सेल होगी, पाकिस्तान से बाहर भी होगी, तो इससे आपके मुल्क का भी फायदा होगा और आपका भी फायदा होगा।
हम्म हम्म
तो जॉब करने से दस गुना बेहतर यही है कि आप अगर जॉब कर भी रहे हैं तो साथ में अपने मुल्क के लिए भी प्रोडक्ट्स डेवलप करें।
हम्म
किसी और के नाम से रजिस्टर करेंगे तो वो पाकिस्तान को उसका कोई फायदा नहीं है।
जी इमरान।
मेरा मैसेज ये है कि जो स्टूडेंट लेवल के ऊपर जो जो चीज़ें बनाई जाती हैं और जो लोग बना रहे हैं वो इस किस्म की चीज़ें ना बनाएं कि कोई बहुत बड़ा बल्ला बना दिया, कोई बहुत बड़ा पेन पेंसिल बना दी, बहुत बड़ी बॉल बना दी और पूरे मीडिया ने उनको दिखा भी दिया। ऐसी चीज़ बनाएं जो प्रोडक्टिव हो, जो इंटरनेशनल मार्केट में सेल हो सकती हो और पाकिस्तान में भी सेल हो सकती हो। इसी तरीके से बाहर का ज़र मुबादला पाकिस्तान में आएगा और पाकिस्तान के कर्जे उतरेंगे और यहाँ पर जो है
ताकि कल को आप वो बल्ले लेके ना घूम रहे हो अपने ठेले के ऊपर कि जी ये अब क्या करें, क्योंकि एट दी एंड रिजल्ट यही होता है ना कि माँ बाप भी यही कह रहे होते हैं कि बेटा सब कुछ पढ़ लिया, अब आउटपुट दिखाओ कुछ।
हाँ। हम्म हम्म ये तो बड़ी अच्छी बात की और सबसे पहले थैंक यू सो मच कि आप इस प्रोग्राम का हिस्सा बने। इंशाल्लाह हमें इन्हें दोबारा दावत देंगे और इंशाल्लाह मेरे तमाम वो लोग जो रिक्वेस्ट करते थे और उसके बाद मैंने शुरू में कहा कि एक शिकायत और कंप्लेन आना शुरू हो गई कि यूथ को प्रमोट क्यों नहीं करें इस प्रोग्राम में, तो इंशाअल्लाह गाहे बगाहे हर दूसरे या तीसरे वीक बाद अगर मेरे ऐसे ज़बरदस्त नौजवान सामने आए तो हम उन्हें ज़रूर इस प्रोग्राम में मौका देंगे, क्योंकि ये प्लेटफॉर्म है उन तमाम लोगों के लिए, मेरे और आप जैसे व्यूअर्स के लिए, मासेस के लिए, कि हमें पता होना चाहिए कि दुनिया कहाँ चली गई है या दुनिया इस वक्त किस दौर में लगी हुई है, हम कहीं पीछे ना रह जाएं। और ये नौजवान और इस तरह के बहुत सारे नौजवान अगर इस तरह जज्बा लेकर सामने आएंगे कि मेड इन पाकिस्तान और पाकिस्तान के लिए करना है, तो इंशाअल्लाह वो दिन दूर नहीं जब आने वाला फ्यूचर हमारा बहुत ताबनाक होगा। वक्त हुआ जाता है ख़त्म, इंशाअल्लाह अगले जुमे ठीक रात आठ बजे होगी आपसे मुलाकात इसी प्रोग्राम में जिसका नाम है Bila Takuluf.